हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम विदुषी है and welcome back to my channel. तो आज का व्लॉग है बहुत क्विक और छोटा सा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मैं करने वाली हूँ ग्रॉसरी हॉल, मतलब सिर्फ सब्जियाँ और आपको वेजीज दिखाने वाली हूँ कि यहाँ पे SOUTH AFRICA में क्या-क्या अवेलेबल है और हम लोग जो है वीकेंड्स पे जाते हैं तो हम पूरे वीक के लिए क्या-क्या सब्जी लेते हैं। तो आप देख लो, ये है हमारा एक पूरा, अ, मॉल बोल सकते हो आप सब्जियों का। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वेजीज और fruits अवेलेबल होते हैं और बहुत ह्यूज वैरायटी में भी होते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको दिखा देती हूँ, क्विक क्विक एक टूर करा देती हूँ कि यहाँ पे क्या-क्या है। वेजीज़ का मैं यहाँ पे चॉप्ड एंड वॉश्ड वेजीज़ बहुत होती हैं, आप इनको सिर्फ ख़रीदो और घर जाके बनाओ, मतलब पूरी अच्छे से पैक्ड और इवन वॉश्ड, धोने की भी ज़रूरत नहीं है घर जाके। बट मेरा तो प्रेफरेंस रहता है कि मैं पूरा पूरा जो होल पैकेट्स हैं वही ख़रीदूँ, क्योंकि मेरे पास टाइम है उनको काटने का, तो मैं घर पे ही काट, मतलब बनाती हूँ कट करके। बाकी यूजली लोग यही वाली लेते हैं जो ऑलरेडी कटी कटाई रहती है। एंड इंडियन वेजीज बहुत लिमिटेड है। ये यहाँ पे हमको मिला है ओकरा, बोले तो भिंडी, जो कि बहुत टाइम बाद मिली है, और उसके अलावा इंडियन वेजीज़ में और कुछ भी अवेलेबल नहीं था, तो हम सिर्फ भिंडी लेकर आए। बाकी यहाँ पे लीफी वेजिटेबल्स बहुत हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरह की सैलड्स में यूज़ करने के लिए। और उसके अलावा, अ, मैंने लिया था कुकुम्बर उस दिन, क्योंकि कुकुम्बर थोड़ा सा डिस्काउंटेड रेट में मिल रहा था, नहीं तो यहाँ पे कुकुम्बर काफ़ी महंगा मिलता है। और मैं थोड़ा सा आपको क्लोजअप दिखा देती हूँ। ये देखो कितनी चमकती हुई बिल्कुल चमकदार सब्जियाँ हैं, नीट एंड क्लीन। तो बस ऐसे ही हम हर वीक आते हैं अपनी सब्जियां लेने और पूरे वीक की सब्जियां लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे आसपास ऐसे कोई छोटे वेंडर्स या शॉपकीपर्स नहीं होते जहाँ आप जाके वेजीज ले सको, तो हम मोस्टली ऐसे मॉल में जाके पूरा सामान लेकर आते हैं। तो चलो फटाफट घर जाके बताती हूँ कि मैंने क्या क्या लिया। हाँ जी, तो घर पहुँचने के बाद मेरा सबसे पहला काम होता है कि सब्जियों को निकाल के अच्छे से रख दूँ, क्योंकि सब्जियाँ मुझे बहुत महंगी लगती हैं। अभी मैं आपको सारी सब्जियाँ, अ, दिखाने के बाद उनकी प्राइस भी बताऊँगी आपको, और आप मुझे बताना कि आपको भी ऐसा लगता है कि सब्जियाँ महंगी हैं या फिर बस मुझे ऐसा लग रहा है। तो मैं आपको बताती हूँ क्या क्या लिया मैंने। ये पहले है भिंडी, जो कि बहुत महीने में, दो महीने में कभी-कभी मिलती है तो हम ले आते हैं। सब्जियाँ मैं आपको पहले दिखा रही हूँ, ठीक है। तो भिंडी हो गई, उसके बाद ये है कैप्सिकम, बोले तो बेल पेपर्स। फिर उसके बाद ये है गोभी, जो कि दो आई हैं एक साथ। फिर गोभी की बहन मिली हमको ब्रोकली, इसके बनेंगे पराठे, बहुत अच्छे बनते हैं ब्रोकली के पराठे, आप भी ट्राई करना। ये एक के साथ एक कुछ ऑफर चल रहा था इसलिए दो ले ली थी मैंने। और ये हो गई पत्ता गोभी। तो बेसिकली ये तीनों चीज़ गोभी की फैमिली की हो गई। और ये ना पूरा बारह महीने यही सब्जियाँ मिलती हैं, ठीक है। कभी कभार लौकी वौकी मिल जाती है बस। और है कैरेट्स, और वो भी है ऑरेंज वाले, रेड वाले कैरेट्स खाए तो मुझे शायद बरसों हो गए। तो ये वाले कैरेट्स हैं जिसकी मैं सब्जी बना देती हूँ, ओके ओके बन जाती है, वो वाला फ्लेवर तो नहीं आता, मे बी हमको शुरू से इसका टेस्ट है इसलिए। तो कैरेट्स भी दो पैकेट हो गए क्योंकि बच्चों के टिफ़िन में भी जाएंगे रॉ। और ये है पम्पकिन, जो ऑलरेडी कट वाला कटा हुआ वॉश्ड पम्पकिन है वो मिला है, जिसको सिर्फ निकालो और बना लो। तो ये जो सब्जियां हैं ये यहाँ पे मिलती हैं। और अब देखते हैं सैलड। सैलड्स में मुझे पता स्वीट कॉर्न, स्वीट कॉर्न बहुत टेस्टी आता है यहाँ पे, एक्चुअली बहुत स्वीट होता है। कुकुम्बर तो मैं खूब सारे ले आई क्योंकि ऑफर था, काफ़ी कम रेट में मिल रहा था।
उसके अलावा लेट्यूस हम्म, तो ये रहा सैलड का सामान। अब बात करते हैं ग्रेवी की। ग्रेवी में मैं लाई हूँ टोमेटोज़ एक किलो का पैकेट है ये। फिर यहाँ पे दो पैकेट अनियंस के हैं और आप ध्यान से देखो अनियन में भी एक्सपायरी डेट या सेल बाय डेट लिखी हुई है। ये मैं पहली बार देखा है यहाँ आकर ही। दो पैकेट अनियंस, दो पैकेट चिलीज़ के आए हैं। मिर्च भी बहुत तमीज़ से आई है, बिल्कुल पैक हुई, साफ़ सुथरी। और हमारा मैंडेटरी जिंजर। अच्छा अदरक देख लो कितनी क्लीन और कितनी सुंदर अदरक मैंने नहीं देखी और कहीं पे भी नहीं देखी। और साथ में गार्लिक। तो ये हो गया सब्जी का सारा सामान। अब बात करते हैं fruits की। fruits के रेट्स भी अभी सी सब सीजनल है और बहुत कम रेट में मिल रहे थे। ब्लूबेरीज़ बहुत अच्छे से मिल रही थी, अभी सीज़न है ब्लूबेरीज़ का। फिर मैंने लिया स्ट्रॉबेरीज़, वो भी सीजनल है। फिर आए ये अमरूद, ये शायद इंडिया से इंपोर्ट किए होंगे। बाकी सब चीज़ें जो ली हैं वो लोकल fruits और लोकल वेजीज ली हैं जो यहीं पे बनती हैं, यहीं पे उगती हैं I mean. फिर वो आ गया पपाया, पपाया का पूरा पैक आ गया। एप्पल्स बहुत ही ज़्यादा सस्ते मिल रहे थे, ये एक किलो का पैक है एप्पल का। फिर उसके बाद नेक्स्ट fruits में था, कहाँ गया, क्या था क्या था, हाँ बनाना का पूरा पैकेट। फिर अभी सीज़न चल रहा है यहाँ पे ऑरेंजेस का, खूब मिल रहा है ऑरेंज, दो तीन तरह के different different shape and size में, तो वो हम लेकर आए ऑरेंज। तो ये सब हो गए fruits, ठीक है, पूरे वीक के लिए। और ये देखो लेमन्स, लेमन्स का साइज़ देखो कितना बड़ा है, ऑरेंज जैसा ही है बिल्कुल, उतने बड़े बड़े लेमन्स हैं। तो वही ड्रेसिंग के लिए उन सब चीज़ों के लेमन नींबू तो चाहिए होते हैं अपन को, तो नींबू आ गए साथ में। और अच्छा घर में डेट्स ख़त्म हो गए थे, अभी फेस्टिव सीज़न है, ड्राई फ्रूट सारे चाहिए अभी आगे खाने वाने के लिए, तो डेट्स ले लिए थे। और मेरे आलमंड्स ख़त्म हो गए थे तो मैंने रॉ आलमंड्स ले लिए। और बस लास्ट चीज़ दिखा देती हूँ मैं आपको, वो है पोटैटोज़। अच्छा पोटैटो का पूरा बड़ा बैग लिया मैंने सेवन के जी वाला, क्योंकि ये आराम से मेरे घर में दो ढाई महीने चलेगा, क्योंकि मैं आलू थोड़ा कम यूज़ करती हूँ, उतना नहीं करती हूँ। और मैं आपको दिखा देती हूँ कितना ही क्लीन आलू है, देखो बिल्कुल धुला धुलाया मस्त। सो गाइज़ ये था पूरा वीक का सामान, fruits एंड वेजीज। और ये देखो बिल दिखा देती हूँ, थाउजेंड रैंड्स का बिल बना है, उससे ज़्यादा ही है। और ये थाउजेंड रैंड्स को अगर मैं आपको कन्वर्ट करूँ ना, तो ये सब्जी भाजी मेरे को पड़ी है पाँच हज़ार रुपये की। हाँ जी, तो आ, पता नहीं मुझे तो महंगी लगती है। अब आप लोग मुझे बताओ कमेंट करके कि आपको क्या लगता है कि यहाँ पे सब्जियाँ महंगी हैं या फिर नॉर्मल इंडिया वाली रेट ही है। तो वीकली सब्जी आराम से फाइव थाउजेंड रुपीज़ में आ जाती है, लेकिन बहुत अच्छी क्वालिटी की सब्जी आती है और काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आती है। प्लस मैं आपको बता दूं ये सब यहाँ की लोकल वेजीज़ हैं, कुछ भी इम्पोर्टेड नहीं है। शायद अमरूद को छोड़ के, अमरूद यहाँ पे नहीं होता है, बाकी एक एक चीज़ लोकल है, इसलिए इनके प्राइजेस भी हाई नहीं थे। बिल्कुल मैंने कुछ ऐसा एक्स्ट्रा पैसा दे के हाई प्राइस वाला कुछ सामान नहीं लिया है। तो गाइज इस व्लॉग को मैं यहीं एंड करती हूँ और मिलती हूँ नेक्स्ट वीक एक नए व्लॉग के साथ। Till then bye bye.